Hello friends, Jigisha's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम पालक की प्योरी बनाएँगे। बहुत ही इजी रेसिपी लेके आए हैं पालक की प्योरी। पालक की प्योरी से हम बहुत सारी रेसिपी बना सकते हैं, इसलिए मैं आज आप सबको पालक की प्योरी कैसे बनाते हैं वो सिखाऊँगी। रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फ्रेंड्स, पालक की प्योरी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम पालक ली है। अब मैं इसे अच्छे से चार से पाँच बार पानी से वॉश करूँगी। आप देख सकते हैं कि पालक को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि कोई भी भाजी हो, आप इसे कट करने से पहले ही वॉश करें। अगर कट करने के बाद वॉश करेंगे तो इसकी काफ़ी मात्रा में पौष्टिक तत्व पानी में चला जाएगा, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। अब एक बड़े बर्तन में पानी डाल के इसे उबलने रखें। मैं ढक्कन लगा रही हूँ ताकि जल्दी से उबल जाए। आप देख सकते हैं कि पानी अच्छे से उबल गया है। अब मैं इसके अंदर पालक डालूँगी। दो से तीन मिनट के लिए उबलते हुए पानी में डालूँगी इसे, उबलते हुए पानी में रखूँगी। इस तरह से मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए हिलाऊँगी और अच्छे से उबलते हुए पानी में इसे रखूँगी। इसके बाद मैं पालक को निकाल के ठंडे पानी में डाल दूँगी। आप देख सकते हैं कि दूसरे बड़े बर्तन में मैंने ठंडा पानी लिया है और इसके अंदर थोड़े आइस क्यूब भी डाल दिए हैं। अब मैं इसके अंदर उबलता हुआ पालक डाल दूँगी। उबलते हुए पानी से निकाल के तुरंत ही हमें इसे ठंडे पानी में डालना है और वो भी आइस क्यूब वाला ठंडा पानी। ऐसा करने से हमारी पालक प्योरी एकदम ग्रीन बनेगी और इससे कोई भी रेसिपी बनाओ वो भी एकदम हरी हरी बनेगी। दो से तीन मिनट के लिए ठंडे पानी में रखने के बाद हम इस तरह से इसे नितार के दूसरे एक बड़े बर्तन में इसे निकाल देंगे।
अब मैं पालक को मिक्सर जार में डाल के अच्छे से पीस लूँगी। देखिए, पालक को मैंने पीस लिया है। अब मैं इसे एक बाउल में निकालूँगी। देखिए फ्रेंड्स, पालक प्योरी को मैंने एक बाउल में निकाल दिया है। आप पालक प्योरी से ढेर सारी रेसिपी बना सकते हैं। बहुत सारी रेसिपी में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।